शुप्रबाद चोक्राओ केम छो बदा मजा माने हैने तम बदा बदा पत्पतानी गरे सीव चुने ओके तो आजे आपड़े करवाना चीए आपड़े टेक्स्ट्बूग मां कलकल यो मां पहले हम देख लेंगे पोयम क्या है सो यह हम गाके करेंगे में एक बिलाड़ी पाड़ी छे में एक बिलाड़ी पाड़ी छे ते रंग बहुरू पाड़ी छे दही खाए दूद खाए ने गीतो चप चप चाटी जाए ते उंदर ने जट पट चाले पण कुतरा थी बीती चाले ते ना डिल पर डाग छे ते मारा करनो वाग छे और यह पोयम किसने लिखी है त्रिबुवन दस व्यास जी ने तो यह पोयम में क्या है एक बिलाड़ी होती है एक बिलाड़ी होई छे वह क्या करती है हमने उसको घर पे पाला है वह बहुत ही सुंदर है और वह क्या खाती है दहीं दूद गी सब खा जाती है और घर में जब भी कोई उंदर में रैट्स आते हैं तो वह उसको पकड़के खाल जाती है है ना क्योंकि चूहें इससे डरते हैं चूहों को गुजरती में क्या बोलेंगे उंदर ओके ते उंदर ने पकड़ी लेचे अने खाई जाई छे ते वी जृते कुत्रा को ने खाई छे बिलाडी ने ओके डॉके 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 इसलिए के डरती हैं बिलियां किसे डरती है किसे कुत्तों से डरती है और इसके उपर डॉट्स भी है सो और वो क्या है वो उसके घर का शेर है वाग है लायन है है ना इसलिए कोई भी दूसरा जानवर आ नहीं सकता है सिर्फ और सिर्फ वो किससे डरती है डॉक से ओके तो वन्स अगे में एक बिलाडी पाडी छे ते रंगे बहुरू पाडी छे दही खाई दूद खाई ने गीतो चपचत चाटी जाए ते उंदर ने जट पट जाले पन कुतरा थी बीती चाले ते नाडिल पर डाग छे ते मारा घर नो वाग छे तो यह पॉयम सिर्फ आपको समझनी है आपको लिखनी नहीं है लर्ण भी नहीं करनी है ओके यह सिर्फ समझनी है Okay, Cavia curry एक, हवें आपने करसु एक वारता, Okay, अभी हम एक story करेंगे, कौनसी है, लपलप योकाच बो, सबको पता ही है लपलप योकाच बो, काच बो मिस्टोटोएस, जो बहुत ही टॉक बोलता रहता है, टॉकएटी वी है, हर बार कुछ ना कुछ बड़ बड़ करता रहता है जो भी उसके पास आता है सो इस चोरी में क्या है कि एक जंगल होता है हाँ एक जंगल में क्या होता है कि बारिश नहीं होती है तो सुखा पड़ जाता है पानी वानी रहता नहीं है इतना बहुत कम हो जाता है, है ना, जब बारिश नहीं आती है, तो पानी की तकलिफ बढ़ जाती है, है ना बच्चा, तो क्या हुआ, उस साल भी ऐसा ही हुआ, सुखा पड़ गया था, तो बारिश नहीं हुई, बारिश नहीं हुई, तो नदियों में पानी नहीं था, पानी कम हो गया तो फिर अभी सब एनिमल्स कहां जाए तो कहां जाए तो इस स्टोरी में क्या बताया गया है एक टोटोईस है वो क्या करता है क्या करता है पानी कम हो जाता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ वो बताता है अपना शेर करता है कि पानी कम हो गया भी क्या करेंगे यह व तो तो इस तत बोनों दोन जगाव पे रह सकता है, पानी में भी उजमिन पर भी, ज्यादा तेर कहीं फे भी वह रह नहीं सकते हैं, फिर क्या हुआ ? एक बार एक लिर आया इसके पास हरण , वेसा बोला नदी में पानी नदी में पानी होता जा हुआ है अभी क्या करेंगे पिर वो हांस उनके साथ बाते करते हैं फिर उसको क्या बताते हैं कि पाणि कम हो गया अभी क्या करें तो टौटोईच से यह सब उसको बताया को फिर हंस से शूक औ이ज़ वहां पे तड़ाओ है उनका और चौटी सीय नदी कि वहां कानी बहुत है कि आप वहां पे चल सकते हैं फिर क्या हुआ तो टॉटोई उनके साथ जाने के लिए राजी हो गया मने टड़ाउ मल लई जाओ टॉटोई बोलता है किसको हंस को कि मुझे भी उस तड़ाव पे लेके जो फिर हंस क्या बोलता है कि हम आपको कैसे ले जाएंगे कुछ आइडिया तो सोचो येस तो फिर क्या सोचा कि एक लकडी लेते हैं वो लकडी एक हंस पकड़ेगा दूसरा एंड दूसरा हंस पकड़ेगा बीच में कौन पकड़ेगा कच्छुआ है ना टॉट्टो इस बीच वाले हिस्से को पकड़ लेगा बट एक शाथ पर उसको कुछ बोलना नहीं है अगर उसने कुछ बोला तो उपर से नीचे गिर जाएगा फिर वो बज़ नहीं पाएगा है ना बट है ही स्टोई लपलप यो काजबो की टॉट्टो इस अपना मूँ बंद नहीं करेगा वो बहुत ही टॉकेटिव है फिर क्या किया एक लकड़ी की बट से वो लोग गए यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक्चर में यहाँ पर दो एंड्स पे हंस ने पकड़ लिया है और बीच में कच्वे ने पकड़ लिया है है ना अच्रच थी नाना नाना गर अन्य वस्तो जोईक काजबो बोली उठीओ फिर वो शोक हो गया कि क्या हुआ वो शोक हो गया है जो वो उपर गया फिर वो नीचे देख रहा था क्या क्या है फिर सब कुछ देखकर वो बहुत ही शोक हो गया उसको मज़ा आनने लगा फिर अच्चानक से वो बोल उठा अरे नाना घर किटला नाना ता उससार बेरी स्मॉल उपर आप जाओगे तब आपको नीचे तो सब छोटा-छोटा ही दिखेगा यह सब देखके खुश हो गया वो खुशी के मारे बोल पड़ा फिर क्या हुआ फिर उसके मुँसे लकडी छूट गई और नीचे गिर के वो मर गया यहां पर आप देख सकते हैं है ना यह कच्छवा मर गया है ना सो कभी भी आप कुछ भी करते हो ज्यादा बोलना नहीं चाहिए ओके स्टूडेंस सो यह हमारी यह थी हमारी स्टोरी और नेक्स्ट है हम अपनी फायर फ्लाइट टेक्सबुक में भी तो लिखेंगे है ना कौन सा है पेज नंबर पेज नंबर 6 है ना फायर फ्लाइट टेक्सबुक पेज नंबर 6 में आपको क्या करना है बच्चो यहाँ पे भी आपको ट्रेस करना है फिर यहाँ पे आपको कंप्लीट करना है ओके स्टूडेंस यह पेज नंबर 6 था और यह है आपका page number 7 जुओ, घुटो, अने लखो ओके, this page is only for writing यहाँ पर आपको trace करना है फिर यहाँ पर simple boxes दिये हैं वहाँ पर आपको लिखना भी है ओके, page number 6 and page number 7 आपको आपके firefly textbook में complete करना है ओके students, now move on to our notebook also ओके students, आपके firefly textbook में लखोनुचे हवे आपके notebook में, okay now we will write in our notebook also बदा आपके notebook काटू, Gujarati Fair notebook तो आपके केटलू करियो तो छोकराओ yes, हमने कितना किया था yes, हमने before letter, after letter, circle the same letter and match the picture with the letter ओके, इतना किया था आज हम करेंगे filling the blanks okay, क्या है ये, खाली, जग्या, पूरो okay, filling the blanks है, बच्चो so, first one is क, dash, gu, dash, dear okay, आपके क, टू, near सुधी करियो छे क्या सुधी करियो छे क्या सुधी करियो छे क्या टू, near okay, सो क के बाद क्या है, gu, क ख, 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 टारानो, ख, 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 ग, पच्ची सुवाँ से ग, घरनो, ग, ड्या ठीउ, क, ख, ग, ग, ड्या हावे सुवाऊं से next ग, पच्छी सुवाऊं से क, ख, ग, ग ड्य, च, छ, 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 त्री नो, छ, वने ज, पच्छी third one ख, ख, डैश, ग, डैश, च, क, ख, ग, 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 ड्य, च, च, डैश, ज, डैश, न्य, च, पच्छी सुवाऊं से च, छ, ज, ज, न्य, ओके, वन्स अगेन, पच्छों रेपेट करो चू, क, ख, ग, ग, ड्य, ग, ड्य, च, छ, ज, ज, ख, ग, ग, ड्य, च, च, छ, ज, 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 ने न्य, ओके, ये थे हमारे filling the blanks, ये आपको कहा लिखने हैं, गुजराती, फैर नौट बूक में, ओके स्टूडेंस, सो कंप्लीट इना, फायर फ्लाइ, फायर फ्लाइ टेक्स्ट बूक मां पन लखवान हुचे, अने नौट बूक मां पन लखवान हुचे, ओके स्टूडेंस, सो टेक केर, वे नाइस जे,